वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना। ऐसे छात्र जिन्होंने C G P A T twenty twenty one का एग्ज़ाम दिया है और आगे COUNSELING PROCEDURE अटेंड करेंगे, उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो बिना स्किप करे वीडियो को देखिएगा। तो देखिए, आपको जो जो IMPORTANT डॉक्यूमेंट लगेगा, कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो और किसी यूट्यूब चैनल वाले ने बताया नहीं है, वो भी मैं इसमें बताऊंगा आपको, तो वीडियो पूरा देखिएगा। तो सर्वप्रथम तो आपको अपने CGPAT जो 2021 का स्कोर कार्ड है वो तो साथ में ले जाना ही पड़ेगा निश्चित रूप से। साथ में जो आपने एग्ज़ाम जाते समय साथ में जो एडमिट कार्ड था उसके भी एक दो कॉपी साथ में रखें। उसके बाद जो आपने सर्वप्रथम ऑनलाइन आवेदन दिया था CGPAT exam के लिए, उसके भी एक दो कॉपी अपने साथ में रखें, इसकी भी आवश्यकता पड़ती है। उसके बाद अब सिंपल सी बात है, क्लास ट्वेल्थ एंड क्लास टेंथ का मार्कशीट ओरिजिनल प्लस फोटोकॉपी, फिर character certificate from school last attend, चरित्र प्रमाण पत्र, इसका भी ओरिजिनल फोटोकॉपी दोनों साथ में रखें। उसके बाद dear students, domicile certificate as issued by the complete authority, स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र, तो निवासी प्रमाण पत्र भी बनाकर रखें क्योंकि इसका फ़ायदा होगा। यदि आप आउट ऑफ स्टेट वाले हो जाते हैं तो आप ये नियम तो जानते होंगे कि दूसरे राज्य पे जाने पर आपके जो खुद के राज्य में जो आरक्षण है वो ख़त्म हो जाता है और आप उस जनरल कैटेगरी में आ जाते हैं। अब सिंपल सा बात है, 4 से 5 फ़ोटोज़ रख लीजिएगा, ये तो ज़रूरी है। अब डियर स्टूडेंट, अगला है गैप सर्टिफिकेट। यदि आपका कक्षा 12वीं के बाद बीएससी एग्रीकल्चर फर्स्ट ईयर में भर्ती लेते समय बीच में 1 साल या 2 साल, जितने साल का भी गैप हुआ हो, उसको आप गैप सर्टिफिकेट के रूप में बनवा लें। ये आप किसी भी नोटरी होता है, वकील के पास जाकर बनवा सकते हैं या फिर किसी चॉइस सेंटर में आपको आसानी से बन जाएगा। अब अगला सर्टिफिकेट आता है dear student, health certificate issued by local chief medical officer. तो ये जो आपका हेल्थ सर्टिफिकेट है COUNSELING के समय काम नहीं आएगा। जब COUNSELING PROCEDURE पूरा हो जाएगा तो जब आप कॉलेज में एडमिशन लेने जाएंगे तो आपको यहाँ पे हेल्थ सर्टिफिकेट मांगेगा। अब अगला है डियर स्टूडेंट, कृषक प्रमाण पत्र। ये कई पूछेंगे हेल्थ सर्टिफिकेट कहाँ बनेगा, तो आपके आसपास में जो चीफ मेडिकल ऑफिसर हर एक लोकल एरिया का रहता है उसके हाथों बन जाएगा। अब हो सकता है कोई फ्री में बना, कुछ कोई पैसा ले, ये आपके एरिया के सीएमओ के ऊपर डिपेंड करता है। अगला आता है डियर स्टूडेंट, कृषक प्रमाण पत्र। तो ऐसे छात्र जिनके पिताजी के नाम पर कृषि भूमि है, चाहे वो शहर में रहते हों भले गांव में खेती खारी का काम ना करते हों, तो उनका भी कृषक प्रमाण पत्र बन जाएगा। अपने एरिया के पटवारी एवं तहसीलदार से इसके लिए संपर्क करें।
आ, और जहाँ तक कई लोग पूछते हैं कृषक प्रमाण पत्र का फ़ायदा है तो लगभग ना के बराबर फ़ायदा है, क्योंकि सभी छात्र लगभग लगभग जो पीएटी में एप्लीकेशन डालते हैं वो सभी COUNSELING के लिए कृषक प्रमाण पत्र साथ में लाते हैं, तो इससे जो मिलने वाला लाभ है वो बहुत ना के बराबर हो जाता है। अब अगला प्रमाण पत्र है Covid death certificate for parent. तो ऐसे छात्र जिनके माता पिता की मृत्यु कोविड के जो फर्स्ट वेव या सेकेंड वेव के समय हो गई है, तो इसी साल 2021 में आईजीकेवी ने एक नोटिस निकाला था कि ऐसे छात्र जिनके माता पिता की मृत्यु कोविड के समय हो गई है उनका शिक्षण शुल्क पूर्णतः माफ़ किया जाता है। तो ये आपको COUNSELING के समय नहीं मांगेगा, लेकिन इसको बना कर रखिए। जैसे आप कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो अपने डीन से इसके बारे में बात कीजिए, निश्चित रूप से आपका शुल्क माफ़ कर दिया जाएगा। अगला सर्टिफिकेट है डियर स्टूडेंट फ्रीडम फाइटर या सैनिक। तो ऐसे छात्र जिनके पूर्वज कोई स्वतंत्रता सेनानी रहे हो, देश के लिए उन्होंने जेल गए हो, या फिर किसी के पेरेंट्स सैनिक हो, फौज में हो या पुलिस में भी क्यों ना हो, तो वो ये प्रमाण पत्र बनाकर रखे, इसका आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसका फ़ायदा ये है कि एक उदाहरण दूंगा तो आप समझ जाएंगे कि 2000 से 3000 रैंक वाले लोग फ्रीडम फाइटर अथवा सैनिक सर्टिफिकेट की सहायता से आईजीकेवी रायपुर में सीट पा जाते हैं। अब अगला सर्टिफिकेट है anti ragging as per format. तो ये एंटी रैगिंग वाला COUNSELING के समय आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा, लेकिन जब आप कॉलेज में एडमिशन लेंगे तो ये नोटरी द्वारा इसको बनाना पड़ता है। अब आगे बात किया जाए तो माइग्रेशन और ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट, तो निश्चित रूप से इसकी आवश्यकता पड़ेगी, ओरिजिनल प्लस फोटोकॉपी। अब अगला सर्टिफिकेट है कास्ट सर्टिफिकेट। निश्चित रूप से आप छत्तीसगढ़ के ही छात्र हैं तो आपको जाति प्रमाण पत्र बनाना पड़ेगा, ओबीसी, एसटी, एससी। और छत्तीसगढ़ में अभी ईडब्ल्यूएस लागू नहीं हुआ, तो जनरल के छात्र हैं वो ईडब्ल्यूएस के बारे में ना पूछे, अभी तक लागू नहीं हुआ है और आगे लागू होता है तो मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। अब निश्चित रूप से अगला सर्टिफिकेट है सर्टिफिकेट ऑफ फिजिकल डिसेबिलिटी। तो किसी भी छात्र जो दिव्यांग की श्रेणी में आते हैं, उनके शरीर में किसी भी प्रकार की विकलांगता हो कि एक, एक कान कमज़ोर है, एक कान से ढंग से सुनाई नहीं देता, दूसरे सुनाई देता है, या आँख कमज़ोर है, या मानसिक रूप से मेंटल प्रॉब्लम्स है वो, तो ऐसे सभी छात्र पीएच सर्टिफिकेट ज़रूर बनाकर रखिए, आपको बहुत फ़ायदेमंद होगा। क्योंकि 1000 रैंक से 2000 रैंक यदि आपके पास पीएच सर्टिफिकेट है तो आप रायपुर बिलासपुर कॉलेज पा सकते हैं। यहाँ तक कि मैंने ऐसा भी देखा है कि जिनका हल्का सा नाक भी टेढ़ा है वो भी पीएच सर्टिफिकेट बना लेते हैं। किसी का हा, हाथ पैर दुर्घटना में टूट जाता है और प्लास्टर व्लास्टर लगा के ठीक हो जाते हैं, उनका भी सर्टिफिकेट बन जाता है। और जो कुछ हकलाना, इसको भी पीएच की श्रेणी में गिना जाता है। अब पीएच सर्टिफिकेट आपका छत्तीसगढ़ वाला जगदलपुर से बनता है और केंद्र वाला, केंद्र से सर्टिफाइड वाला, इसके लिए आपको एमपी जाना पड़ेगा। अब अगला आता है निश्चित रूप से वैलिड आइडेंटिटी प्रूफ मांगे हैं। अधिकांश स्टूडेंट्स जहाँ तक कहूँ तो 18 के नहीं हुए होंगे, इसीलिए आपके लिए सिर्फ आधार कार्ड ही लगेगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।